प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एस्ट्रो तक में। मैं हूं Rakhie Mishra और आज हम बात करने वाले हैं साल की आखिरी एकादशी यानी कि सफला एकादशी के बारे में। सफला एकादशी इस बार पड़ रही है 19 दिसंबर के दिन। पौष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को आता है सफला एकादशी का ये व्रत। यूँ तो जितनी भी एकादशी होती हैं वो सभी बहुत महत्वपूर्ण होती हैं और सभी समर्पित होती हैं भगवान विष्णु को। जैसा कि आप नाम से ही समझ सकते हैं सफला, यानी कि इस एकादशी व्रत को करने से आपको हर काम में सफलता भी मिलती है और इसके साथ साथ आपके जीवन में सुख समृद्धि का आगमन भी होता है। तो देवगुरु बृहस्पति यानी देवगुरु विष्णु जी को समर्पित हर एकादशी का अपना ही महत्व होता है, जो हमारे जीवन में सुख समृद्धि और शांति का वास लेकर के आती हैं। सफला एकादशी का व्रत करने से आपको वैकुंठ की प्राप्ति भी होती है। इस साल जो सफला एकादशी का व्रत रखा जाएगा वो 19 दिसंबर को रखा जाएगा और इसका पारण होगा 20 दिसंबर को। इसके साथ ही पौष माह के साथ ही खर मास भी शुरू हो चुका है, यानी कि सूर्य देव धनु राशि में प्रवेश कर चुके हैं। धनु संक्रांति के साथ ही खर मास की शुरुआत भी हो चुकी है। तो पौष माह और खर मास में किसी भी तरह के व्रत और आपके धार्मिक अनुष्ठान जो होते हैं, पूजा पाठ और दान का अपना ही महत्व होता है और ऐसे में सफला एकादशी का व्रत आपके इन दान पुण्य को और भी महत्वपूर्ण बना देता है। आइए जानते हैं कि सफला एकादशी के दिन ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको नहीं करनी चाहिए और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको ज़रूर करनी चाहिए। इसके साथ साथ अपनी राशि के अनुसार आप ऐसा क्या कर सकते हैं कि आपके जीवन में अगर ग्रहों का कोई भी कष्ट है तो आप उससे मुक्ति भी पा सकते हैं, क्योंकि खर मास में किए गए किसी भी तरह के दान पुण्य मंत्र जप का अपना ही महत्व होता है और इससे आपको कई गुना ज़्यादा फलों की प्राप्ति भी होती है। क्योंकि सफला एकादशी श्री हरि विष्णु को समर्पित है तो इसीलिए आपको इस दिन पीले वस्त्र धारण ज़रूर करने चाहिए। सबसे पहले अगर आज के दिन सफला एकादशी के दिन आपको कोई भी काम करना है तो उसमें एक चीज़, आपके विचार बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो एकादशी तिथि के दिन अपने विचारों को शुद्ध ज़रूर रखें। शारीरिक और मानसिक शुद्धता दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। आज के दिन आपको क्या-क्या चीज़ें नहीं करना चाहिए। सबसे पहली चीज़ कि पीपल में श्री हरि विष्णु का वास माना गया है, तो सफला एकादशी के दिन किसी भी एकादशी तिथि को आपको पीपल के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। इसके साथ-साथ आपको तुलसी दल भी तोड़ने से परहेज करना चाहिए। यहाँ तक कि तुलसी को जल भी अर्पित नहीं किया जाता, क्योंकि माँ तुलसी भी एकादशी पे निर्जला व्रत रखती हैं, तो इसलिए तुलसी को जल भी नहीं दिया जाता। इसके साथ ही जो छोटे जीव जंतु होते हैं जैसे चींटियाँ वगैरह, इनको भी आप कोशिश करें कि अनजाने में भी आपसे इनका कोई नुकसान ना हो। इसकी जगह आप कोशिश करें कि आप इनको भुना हुआ आटा, चीनी, कुछ भी मीठा मिला करके, खांड मिला करके ज़रूर दें। इसके साथ ही आज के दिन सफला एकादशी के दिन या किसी भी एकादशी में किसी का दिया हुआ अन्न आप ग्रहण ना करें। इसके साथ ही एकादशी तिथि के दिन चावल का सेवन भी नहीं किया जाता। ऐसा कहा जाता है कि अगर आप एकादशी तिथि को चावल का सेवन करते हैं तो अगले जन्म में आपको रेंगने वाले कीड़े को के रूप में आपका जन्म होता है। तो इसलिए एकादशी तिथि के दिन आपको चावल का सेवन भी नहीं करना चाहिए। क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको एकादशी तिथि के दिन ज़रूर करनी चाहिए? सबसे पहले आप सुबह सवेरे सभी अपने कामों से निवृत्त होने के बाद आपको श्री हरि विष्णु को एक पीले आसन पर विराजमान करके उनके आगे धूप दीप दिया जला करके उन्हें पीली मिठाई, पीला भोग और साथ ही पीले फूल ज़रूर से अर्पित करने चाहिए।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
इसके साथ ही आपको श्री हरि विष्णु के सहस्त्र नाम का पाठ भी ज़रूर करना चाहिए। आपको श्री हरि विष्णु को पीला चंदन का टीका लगाना चाहिए। साथ ही विष्णु जी की आराधना के साथ साथ माँ लक्ष्मी की आराधना भी ज़रूर करें। आप उनके मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का भी जप कर सकते हैं। इन मंत्रों का जप आपको वैजयंती की माला पर करना चाहिए। इसके साथ ही आपको जब हम बात करते हैं एकादशी व्रत की, श्री हरि विष्णु को समर्पित व्रत की, तो इससे आपको सुख समृद्धि तो आपके परिवार में आती ही है, आपके जीवन में आती ही है। इसके साथ साथ आता है आत्मिक संतोष, जो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है किसी भी सुंदर और शांत जीवन को जीने के लिए। इस समय में एक तो सफला एकादशी, उसके साथ साथ खरमास, इस समय में दान पुण्य का अपना ही महत्व होता है। अगर आप इस समय पे अपनी राशि के अनुसार दान करते हैं तो इसको आपको कई गुना फल प्राप्त होता है। तो आइए जानते हैं कि इस दिन सफला एकादशी के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या-क्या चीज़ें या तो दान करनी चाहिए या पूजा पाठ करना चाहिए जिससे आपका जीवन भी और सुखमयी हो सके। सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि के बारे में। मेष राशि के लोगों को आप इस दिन श्री हरि विष्णु को गुड़ का भोग ज़रूर लगाएं। इसके साथ साथ श्री हरि विष्णु के किसी भी मंत्र का आप जप ज़रूर कर सकते हैं। आप चाहें तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ भी किया जा सकता है। इसके साथ ही अगर हम वृषभ राशि की बात करें तो आज के दिन आप लोगों को तुलसी का पौधे का रोपण ज़रूर करना चाहिए। इस, अगर आप इस तुलसी के पौधे को अपने घर के उत्तर पूर्व की दिशा में लगा पाएँ तो बहुत ही शुभ होता है। इस दिन इसकी सेवा ज़रूर करें, लेकिन ध्यान दें कि एकादशी तिथि के दिन तुलसी के पौधे को जल नहीं दिया जाता है।
अगर हम बात करें मिथुन राशि की, तो मिथुन राशि के जातकों को इस दिन श्री हरि विष्णु के विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ ज़रूर करना चाहिए। इसके साथ ही आप विष्णु चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं। अगर हम बात करें कर्क राशि की कि कर्क राशि के जातकों को क्या करना चाहिए, इस दिन आप लोगों को श्री हरि विष्णु को केले का फल ज़रूर चढ़ाना चाहिए, केला ज़रूर चढ़ाना चाहिए, पीले फूल अर्पित करने चाहिए और इसके साथ ही विष्णु चालीसा का पाठ भी ज़रूर करना चाहिए। वहीं बात करें सिंह राशि के बारे में, तो सिंह राशि के जातकों को माँ लक्ष्मी को लाल फूल या कमल का फूल अर्पित करना चाहिए और वहीं श्री हरि विष्णु को गेंदे के फूल ज़रूर अर्पित करने चाहिए और इसके साथ साथ विष्णु चालीसा का पाठ भी आपको ज़रूर करना चाहिए। अब अगर हम बात करें कन्या राशि के बारे में, तो आपको कन्या राशि के जातकों को अपने श्री हरि विष्णु को अपने ग्रहों के किसी भी कष्ट को कम करने के लिए पीले चंदन का टीका ज़रूर लगाना चाहिए और विष्णु जी के ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप ज़रूर करना चाहिए। सफला एकादशी के दिन आप चाहें, अगर आपको लगता है कि व्रत बहुत कठिन है आपके लिए, आप नहीं कर सकते, तो एटलीस्ट आप लोग अपने खाने को, अपने भोजन को सात्विक रखें और शाकाहारी भोजन करें इस दिन और अपने भोजन में चावल को अवॉइड करें आप, तो भी आपको उतना ही फल ज़रूर मिलेगा। वहीं अगर हम बात करें तुला राशि की, तो तुला राशि के लिए उन्हें भगवान श्री हरि विष्णु को पीले फूल, पीले फल और पीली मिठाई का भोग ज़रूर लगाना चाहिए और इसके बाद इसे ज़रूरतमंदों में वितरित भी करना चाहिए। अब बात करें वृश्चिक राशि के बारे में, तो वृश्चिक राशि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आप श्री हरि विष्णु के विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ हमेशा करें, डेली करें, आप रोज़ करें श्री हरि विष्णु के सहस्त्र नाम का पाठ, आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायी होगा। वहीं अगर हम धनु राशि की बात करें तो धनु राशि के जो लॉर्ड हैं वो देवगुरु बृहस्पति हैं, तो ऐसे में आपको श्री हरि विष्णु के किसी भी एक मंत्र का जप ज़रूर करना चाहिए। आप चाहें तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप कर सकते हैं। इसके साथ साथ श्री हरि विष्णु को आप केला और गेंदे के फूल भी ज़रूर अर्पित करें। वहीं अगर हम बात करें मकर राशि के बारे में, तो मकर राशि के लोगों को भी वैजयंती की माला पे श्री हरि विष्णु के किसी भी मंत्र का जप ज़रूर करना चाहिए। वहीं कुंभ राशि के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय या फिर ओम नमो नारायण मंत्र का जप ज़रूर करना चाहिए। वहीं बात करते हैं मीन राशि के बारे में, तो मीन राशि को चाहिए कि वो इस दिन सफला एकादशी के दिन अन्न का दान ज़रूर से करें। इस समय पे आप श्री हरि विष्णु को पीले फल भी अर्पित कर सकते हैं। सफला एकादशी के दिन अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में भी सुख समृद्धि का वास हो, तो एटलीस्ट आप अपने खान पान को शुद्ध और शाकाहारी ज़रूर रखें। इसके साथ ही मानसिक और शारीरिक शुद्धता भी ज़रूर रखें। ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए astro Tak. Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।